नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Photoshop की नई क्लास में। ये हमारी Photoshop की क्लास नंबर 32 है और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग Photoshop में मेन्यू बार को एक एक करके सीख रहे हैं। आज से हम लोग जो है filter menu को सीखना शुरू कर रहे हैं। filter menu का ये पहला पार्ट है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. Video पसंद आएगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हमने जो है Photoshop को ओपन कर लिया है और Photoshop के अंदर मैंने एक फ़ोटो भी ओपन कर ली है। आज हम लोग जो है filter menu को सीखेंगे। filter menu में जो सबसे पहला ऑप्शन है वो है लास्ट फिल्टर का। ये ऑप्शन अभी जो है हाईलाइट नहीं है। ये तब हाईलाइट होता है जब आप यहाँ से कोई भी फिल्टर को अप्लाई करेंगे तो लास्ट फिल्टर जो आपने अप्लाई किया होगा उसको आप जो है यहाँ से दोबारा से अप्लाई कर सकते हो। इसके अंदर अगला ऑप्शन है एक्सट्रैक्ट का। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। इसका इस्तेमाल करके आप किसी भी फोटो में से कोई भी ऑब्जेक्ट को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं सिलेक्शन बना करके। और जितना आपने सिलेक्शन नहीं बनाया होगा वो बैकग्राउंड हो या फिर फोटो हो वो डिलीट हो जाएगी। इस ऑप्शन का इस्तेमाल करके आप किसी भी फोटो का बैकग्राउंड भी डिलीट कर सकते हो, ट्रांसपेरेंट फोटो को बना सकते हो। कैसे, चलिए इसे प्रैक्टिकली समझते हैं। इसके लिए जो है हम एक्सट्रैक्ट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने इस तरीके से ये फोटो ओपन हो जाएगी। अब आपको क्या काम करना है, पहले टूल पर ही क्लिक रहने देना है और इस फोटो का सिलेक्शन बाहरी बाहरी पोर्शन पर क्लिक करके सिलेक्ट करना है। जैसे कि यहाँ पर क्लिक करिए और इस तरीके से बाहर बाहर से आपको जो है बालों को लेते हुए इस तरीके से सिलेक्शन बना लेना है, ठीक है। सिलेक्शन बनाने के बाद अगर आप कहीं से सिलेक्शन को डिलीट करना चाहते हैं तो आप ये इरेज बटन पे क्लिक करेंगे और जहां से डिलीट करना है इस तरीके से डिलीट भी कर सकते हैं, यानी मिटा सकते हैं। और सिलेक्शन बनाना है तो दोबारा से आप उस टूल पर क्लिक करके इस तरीके से सिलेक्शन बना सकते हैं। अब इस फोटो को पूरा सिलेक्ट करने के लिए आपको फिल टूल पर क्लिक करना है और इस फोटो के अंदर क्लिक कर देना है। फोटो का पूरा सिलेक्शन जो है बन जाएगा। इस तरीके से आप किसी भी ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, बस प्रीव्यू पर क्लिक करना है। जैसे ही आप प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से प्रीव्यू खुल करके आ जाएगा। और अब आप देखोगे कि जितना हमने सिलेक्शन बनाया था उतना हिस्सा छोड़ करके बाकी जो बैकग्राउंड का हिस्सा था वो डिलीट हो गया है। और आप एक चीज को नोटिस करोगे कि इस फोटो का जो हमने बैकग्राउंड को डिलीट किया है वो जो है काफी अच्छी तरीके से डिलीट हुआ है। इसके बाल वगैरह भी आप देख सकते हो काफी अच्छे तरीके से आए हैं। अब यहाँ पर और भी टूल दिए गए हैं, उनको भी थोड़ा थोड़ा समझते हैं। इसके अंदर जो अगला टूल है वो है क्लीनअप का। यहाँ पर क्लिक करके अगर कोई हिस्सा अभी भी जो है मिटा नहीं है तो आप इस पर क्लिक करके इस तरीके से उस हिस्से को मिटा सकते हो जिसे आप नहीं चाहते हो, ठीक है। फिलहाल हम कंट्रोल जेड करते हैं। इसके अंदर अगला ऑप्शन है टचअप का।
इस ऑप्शन का इस्तेमाल करके अगर कोई हिस्सा ज़्यादा मिट गया है तो उसको आप जो है रिकवर कर सकते हो। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ कि जिस तरीके से हमने सिलेक्शन बनाया था, सिलेक्शन बनाने के बाद जो है फोटो का जो कुछ हिस्सा है वो ज़्यादा डिलीट हो गया है। आप देख सकते हो ऊपर का हिस्सा और इस साइड में जो है ज़्यादा डिलीट हो गया है। तो उस कंडीशन में अगर हमें रिकवर करना है, इसे वापस लाना है, तो हम जो है इस टूल का इस्तेमाल करेंगे टचअप का। इस पर क्लिक करिए और जहाँ पर भी आप टच करते चले जाओगे इस तरीके से वो हिस्सा जो है रिकवर होता हुआ चला जाएगा इस तरीके से, ठीक है। और यहाँ से आप जो है जूम कर सकते हो, इस तरीके से जूम करके भी देख सकते हो। और जूम आउट करना है तो अल्ट बटन को दबाइए, इसके बाद देखिए ये माइनस वाला जो है बन जाएगा। इसके बाद क्लिक करोगे तो जूम आउट होगा, ठीक है। और इसी तरीके से अगर आपको नीचे से जूम आउट करना है तो आप इस तरीके से नीचे से भी जूम आउट कर सकते हो। और हैंड टूल का इस्तेमाल करके आप इसको जो है इस तरीके से इधर उधर हैंड टूल से भी इसको मूव कर सकते हो। अभी आप देखोगे यहाँ पर भी जो है कुछ व्हाइट व्हाइट सा आ गया है, तो हम क्या करेंगे, इस टूल पर क्लिक कर लेंगे और इसको भी जो है इस तरीके से क्लीन कर लेंगे, ठीक है। जहां जहां पर भी क्लीन करने की ज़रूरत है आप क्लीन अप टूल को सिलेक्ट करेंगे और इस तरीके से उसको जो है क्लीन कर देंगे। फोटो को अच्छे तरीके से क्लीन करने के बाद अब आप इसे अगर एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर ओके पर क्लिक करना है। जैसे ही आप ओके पर क्लिक करेंगे तो आपकी जो फोटो है वो Photoshop में एक्सट्रैक्ट होकर के इस तरीके से आ जाएगी। अब ये फोटो आपकी पीएनजी बन चुकी है, आप इसे सेव करके पीएनजी में भी यूज कर सकते हैं, या फिर अगर आप इस फोटो का बैकग्राउंड भी चेंज करना चाहते हैं तो वो भी चेंज कर सकते हैं। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, किसी दूसरे बैकग्राउंड पे इस फोटो को रख करके मैं ये वाला बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लेता हूँ और मूव टूल सेलेक्ट करके इस फोटो को सेलेक्ट करने के बाद ड्रैग करके इस पे लेकर आएंगे तो इस तरीके से हम इस फोटो को जो है पीएनजी में भी किसी भी बैकग्राउंड पे यूज कर सकते हैं। इसको जो है छोटा करने के लिए कंट्रोल टी बटन दबाइएगा, इस तरीके से हैंडल बन जाएगा और इसको जो है आप जितना मर्जी चाहो उतना छोटा करके इस तरीके से यूज कर पाओगे। तो मेरे ख्याल से दोस्तों एक्सट्रैक्ट वाला ऑप्शन आपको अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा। आप इस ऑप्शन का इस्तेमाल करके किसी भी फोटो में से कोई भी ऑब्जेक्ट को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं और किसी भी फोटो का पीएनजी भी बना सकते हैं, उसका बैकग्राउंड भी डिलीट कर सकते हैं। अगला ऑप्शन है लिक्विफाई का। इस ऑप्शन का इस्तेमाल करके आप किसी भी फोटो में जो है काफ़ी सारे इफेक्ट को अप्लाई कर सकते हो। जैसे फोटो का कोई हिस्सा छोटा करना हो या फिर बड़ा करना हो, फोटो को जो है कार्टून जैसा बनाना हो, तो वो सारा का सारा काम जो है यहाँ से होता है। कैसे, चलिए इसे प्रैक्टिकली समझते हैं। इसके लिए जो है हम इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने इस तरीके से फ़ोटो ओपन हो जाएगी और यहाँ पर काफ़ी सारे टूल दिए गए हैं। आप इन टूल का इस्तेमाल करके अलग-अलग तरीके से एक्सपेरिमेंट इस पे कर सकते हो। ये जो ब्रश का साइज़ है इसको बड़ा छोटा करने के लिए यहाँ पर जो है आपको ऑप्शन मिल जाता है। आप ब्रश का साइज छोटा बड़ा कर सकते हैं। और इसके अलावा जो कीबोर्ड में ब्रास ब्रैकेट है यानी बड़ा वाला ब्रैकेट, उससे भी जो है आप ब्रश का साइज छोटा बड़ा कर सकते हैं। इसमें जो पहला ऑप्शन दिया गया है इस ऑप्शन का इस्तेमाल करके आप कोई भी ऑब्जेक्ट को जो है थोड़ा सा बड़ा कर सकते हो। जैसे कि हम पहले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। मान लीजिए इसकी नोज को जो है हमें थोड़ा सा बड़ा करना है तो हम नोज को पकड़ करके इस तरीके से खींच देंगे, नोज थोड़ी सी बड़ी हो जाएगी। इसी तरीके से हम आंख पर करेंगे तो आंख थोड़ी सी इस तरीके से हो जाएगी। इस भी आंख को थोड़ा सा ऊपर करेंगे तो इस तरीके से हम किसी भी फोटो को जो है फनी टाइप में बना सकते हैं। कोई भी ऑब्जेक्ट को जो है अगर आप टेढ़ा मेढ़ा करना चाहते हो तो लिक्विफाई ऑप्शन का इस्तेमाल करके किया जाता है।
इसी तरीके से और भी टूल दिए गए हैं, आप इनको बारी बारी से क्लिक करके इनको यूज़ कर सकते हैं। अगर आप इस फोटो को पहले जैसा करना चाहते हैं तो आप अल्ट बटन को दबाएंगे तो देखिए यहाँ पर जो है रीसेट का आपको बटन मिलेगा। वैसे पहले ये कैंसिल का बटन रहेगा, लेकिन जैसे ही आप अल्ट बटन दबाएंगे तो ये रीसेट का बटन हो जाएगा। आप इस पर क्लिक कर देंगे तो फोटो आपकी जो है रीसेट हो जाएगी। इसी तरीके से अगर आपको जो है किसी भी हिस्से को बड़ा करना है या फिर छोटा करना है तो आप इन दोनों टूल का इस्तेमाल कर सकते हैं। पहले टूल पर जब आप क्लिक करेंगे तो आप किसी भी हिस्से को जो है छोटा कर सकते हैं। जैसे कि हम मान लीजिए हम इसकी आंख को जो है छोटा करना चाहते हैं तो हम इस टूल पर क्लिक करेंगे और आंख पे जो है बराबर क्लिक करते चले जाएंगे जितना हमको छोटा करना है। और अगर इसकी आंख को जो है हमें बड़ा करना है तो हम इस पर क्लिक करेंगे और इसी की आंख पर जो है दोबारा से इस तरीके से क्लिक करेंगे तो आंख जो है बड़ी होगी। अगर और बड़ा करना है तो आप इस पर जितना चाहो उतना क्लिक करते चले जाओगे, उतनी बड़ी जो है आंख हो जाएगी। इस तरीके से दोस्तों आप बारी बारी से इन टूल पर क्लिक करके इस फोटो को जो है थोड़ा सा कार्टून टाइप में बना सकते हो। बेसिकली यही काम होता है लिक्विफाई का। फिलहाल इस फोटो को पहले जैसा करने के लिए अल्ट बटन को दबाइए, यहाँ पर रीसेट पर क्लिक कर दीजिए, फोटो पहले जैसी हो जाएगी। और जो भी आप यहाँ से इफेक्ट अप्लाई करेंगे, अगर उस इफेक्ट को आप अप्लाई रखना चाहते हैं तो आप ओके पर क्लिक कर देंगे तो वो इफेक्ट जो है यहाँ पर अप्लाई हो जाएगा। इसके अंदर अगला ऑप्शन है पैटर्न मेकर का। इस ऑप्शन का इस्तेमाल करके आप किसी भी फोटो में से सेलेक्ट किए हुए ऑब्जेक्ट का पैटर्न बना सकते हो। इसे समझने के लिए हम इस पर क्लिक करते हैं। इसके बाद आपके सामने इस तरीके से पैटर्न मेकर की विंडो आएगी। आपके सामने देखोगे ये वाला जो पहला टूल है रेक्टेंगल मर्की टूल, ये सिलेक्ट रहेगा। अब आप इस फोटो में से जिस भी हिस्से का पैटर्न बनाना चाहते हैं उसे जो है इस तरीके से सेलेक्ट करेंगे। मान लीजिए हम फेस का पैटर्न बनाना चाहते हैं तो हम पूरा फेस सेलेक्ट कर लेंगे। आप चाहो तो थोड़ा सा भी हिस्सा सेलेक्ट कर सकते हो। मान लीजिए हम दोनों आंखों को इस तरीके से सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। थोड़ा सा भी हिस्सा सेलेक्ट कर सकते हो, ज़्यादा भी कर सकते हो, वो आपकी मर्जी है। सिलेक्शन बनाने के बाद आपको यहाँ पर एक बटन मिलेगा जनरेट का, आप जो है जनरेट पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से पैटर्न जो है जनरेट होकर के आ जाएगा। अगर आपको ये पैटर्न पसंद है तो आप इसे ओके पर क्लिक करके इंसर्ट कर सकते हैं। अगर आपको ये पैटर्न पसंद नहीं है तो आप जनरेट अगेन पर क्लिक कर देंगे तो एक नया पैटर्न बन करके आ जाएगा। अगर आपको ये पैटर्न पसंद है तो आप ओके पर क्लिक करिए तो आपकी फोटो के जगह पर जो है पैटर्न फील हो जाएगा कुछ इस तरीके से। तो इस तरीके से दोस्तों आप पैटर्न मेकर का इस्तेमाल करके पैटर्न भी बना सकते हैं। इसके अंदर अगला ऑप्शन है आर्टिस्ट का, जिसके अंदर आपको कई सारे फिल्टर मिल जाते हैं। जैसे कि आपको पेंसिल वाला फिल्टर अप्लाई करना है, कटआउट वाला करना है, ड्राई ब्रश करना है, फिल्म गेन ग्रेन वाला करना है, या फिर पेंट वाला करना है, या फिर प्लास्टिक वाला करना है। तो ये सारे फिल्टर हैं। चलिए मैं आपको एक एक करके इन सभी के बारे में बता देता हूँ। जैसे कि आपको पेंसिल वाला कलर अप्लाई करना है, जैसे कि कलर पेंसिल रहे, ऐसा लगे कि ये चित्र जो है बनाया गया है पेंसिल से, लेकिन कलर वाली पेंसिल से बनाया गया है। अगर आपको इस फोटो में ऐसा इफेक्ट डालना है तो आप कलर्ड पेंसिल पर क्लिक करेंगे। आपके सामने इस तरीके से एक डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। यहाँ पर काफ़ी सारी सेटिंग दी गई हैं, जैसे कि आप पेंसिल की विड्थ को जो है यहाँ से सेट कर सकते हो, कितनी पेंसिल की विड्थ रहेगी। इसके बाद जो है स्ट्रोक प्रेशर भी यहाँ पर जो है सेट कर सकते हो, कम चाहिए या ज़्यादा चाहिए। इसके बाद जो है पेपर की जो ब्राइटनेस है उसको कम या ज़्यादा कर सकते हो यहाँ से, वो आपकी मर्जी है। और अगर आप यहीं पर प्रीव्यू भी चेक करना चाहते हैं तो ये जो माइनस वाला बटन है इस पर क्लिक करिए। इस तरीके से आपको प्रीव्यू दिखाई देगा। आप इस पर क्लिक करके इसकी सेटिंग वगैरह जो भी करना चाहें कर सकते हैं। और अगर आपको कलर पेंसिल वाला इफेक्ट अप्लाई करना है तो आप ओके पर क्लिक करेंगे तो आपकी फोटो पर इस तरीके से कलर पेंसिल भी अप्लाई हो जाएगा। ऐसा लगेगा ये जो फोटो है वो पेंसिल से बनाया गया है, वो भी कलर वाली पेंसिल से। फिलहाल हम इसे कंट्रोल जेड करते हैं। इसके अंदर अगला ऑप्शन है कटआउट का। इस ऑप्शन का इस्तेमाल करके आप इस फोटो को कटआउट रूप दे सकते हैं। इसके लिए हम इस पर क्लिक करेंगे। इस तरीके से आपके सामने कटआउट का प्रीव्यू दिखाई देगा। आप यहाँ पर क्लिक करके इसको चेक कर सकते हैं पूरा प्रीव्यू। इसके बाद आप जो है यहाँ पर लेवल सेट कर सकते हैं, किस तरीके का आपको लेवल रखना है। आप लेवल हाई भी रख सकते हैं। और यहाँ पर जो है सिंप्लिसिटी भी आपको दी गई है, आप यहाँ से इसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं अपनी इच्छा अनुसार जैसा आप रखना चाहें। इसके बाद जो है यहाँ पर फिडेलिटी भी दी गई है, उसको भी सेट कर सकते हैं। सारी चीज़ें अपने अनुसार सेट करने के बाद जब आप ओके पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से जो है आपको कटआउट वाला जो इफेक्ट है वो अप्लाई इस तरीके से दिखाई देने लगेगा। तो अगर आपको जो है अपनी फोटो को इस तरीके से इफेक्ट में लाना है तो आप कटआउट वाला जो ऑप्शन है उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। फिलहाल हम कंट्रोल जेड करते हैं। अगला ऑप्शन है ड्राई ब्रश का। ड्राई ब्रश ऑप्शन का इस्तेमाल करके आप फोटो में जो है ड्राई ब्रश वाला फिल्टर अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए आप इस पर क्लिक करेंगे। इसको जो है प्रीव्यू चेक करने के लिए आप इसे माइनस कर लेंगे और इसका जो ब्रश का साइज है वो आप यहाँ से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ब्रश का डिटेल दे सकते हैं, यहाँ से टेक्सचर सेट कर सकते हैं। सारी सेटिंग करने के बाद ओके पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर जो है आपको ड्राई ब्रश वाला जो इफेक्ट है वो अप्लाई होकर के मिल जाएगा। फिलहाल हम इसे कंट्रोल जेड करते हैं। अगला ऑप्शन है फिल्म ग्रेन का। आप इस ऑप्शन का इस्तेमाल करके फिल्म ग्रेन वाला जो इफेक्ट है उसको अप्लाई कर सकते हो। देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपकी फोटो लगेगी। यहाँ पर आप ग्रेन सेट कर सकते हो, हाईलाइट एरिया सेट कर सकते हो, इंटेंसिटी सेट कर सकते हो। इसके बाद जब आप ओके पर क्लिक करोगे तो उसी इफेक्ट में जो आपकी फोटो है वो अप्लाई हो जाएगी। फिलहाल हम कंट्रोल जेड करते हैं। अगला ऑप्शन है फ्रेस्को का। इस ऑप्शन का इस्तेमाल करके आप इस फोटो में फ्रेस्को वाला जो फिल्टर है उसको अप्लाई कर पाओगे। आप इस पर क्लिक करिए, इस तरीके से प्रीव्यू आ जाएगा। आप यहाँ पर जो है सभी सेटिंग कर सकते हैं, जैसे ब्रश का साइज, ब्रश की डिटेल, टेक्सचर। इसके बाद ओके पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर जो है इस तरीके से आपको फ्रेस्को वाला जो इफेक्ट है वो भी अप्लाई होकर के मिल जाएगा। फिलहाल हम इसे कंट्रोल जेड करते हैं। इसी तरीके से दोस्तों नियॉन ग्रोथ भी काम करता है और इसी तरीके से पेंट डाउट्स भी काम करता है, पैटर्न नाइफ भी काम करता है। आप इन पर क्लिक कर करके बारी बारी से इनको चेक कर सकते हैं। इसी तरीके से प्लास्टिक रैप भी काम करता है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके फोटो में जो है ऐसा लगेगा प्लास्टिक से रैप किया गया है, यानी बांध दिया गया है। इसको आप प्रीव्यू चेक करने के लिए इस तरीके से जूम आउट कर सकते हैं और इसके बाद जो है इसकी हाईलाइट स्ट्रेंथ यहाँ पर जो है सेट कर सकते हैं। डिटेल वगैरह सेट करने के बाद ओके पर जब आप क्लिक करोगे तो आपकी फोटो में जो प्लास्टिक है वो अप्लाई हो जाएगी। इस तरीके से आप प्लास्टिक वाला फिल्टर भी फोटो पर अप्लाई कर पाएंगे। फिलहाल हम कंट्रोल जेड करते हैं। इसी तरीके से दोस्तों अगर आपको पोस्टर वाला फिल्टर अप्लाई करना है तो आप इस पर क्लिक करिए। इसी तरीके से रफ वाला फिल्टर अप्लाई करना है तो इस पर क्लिक करिए। स्मज करना है तो इस पर क्लिक करिए और स्पंज करना है तो इस पर क्लिक करिए और अंडर पेंटिंग करनी है तो आप इस पर क्लिक करिए। जैसे कि मैं आपको करके दिखा देता हूँ, हम इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर जो है इस तरीके से प्रीव्यू आएगा। आप यहाँ पर ब्रश का साइज जो है सेट कर सकते हो कितना आपको चाहिए। इसके बाद जो है यहाँ पर टेक्सचर कवर कर सकते हो कितना आपको टेक्सचर को कवर करना है। इसके बाद स्केलिंग बता सकते हो, रिलीफ दे सकते हो, यहाँ पर आप इसको सेट कर सकते हो। सारी सेटिंग करने के बाद ओके पर क्लिक करोगे तो आपके सामने जो है इस तरीके से फिल्टर जो है अप्लाई होकर के आ जाएगा। फिलहाल हम इसे कंट्रोल जेड करते हैं। इसी तरीके से वाटर कलर भी काम करता है। आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपकी फोटो पर वाटर कलर जैसा इफेक्ट आ जाएगा। बस आपको यहाँ पर जो है ब्रश की डिटेल, शैडो इंटेंसिटी, टेक्सचर को सेटिंग करके अपनी इच्छा अनुसार आप यहाँ पर प्रीव्यू चेक करते रहिए और यहाँ पर सारी डिटेल को अपनी इच्छा अनुसार सेट करिए। इसके बाद जब आप ओके करोगे तो यहाँ पर आपको वाटर कलर वाला जो फिल्टर है वो अप्लाई होकर के मिल जाएगा। फिलहाल हम कंट्रोल जेड करते हैं। फिलहाल इस वीडियो के अंदर बस इतनी ही जानकारी, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी बड़ा हो गया है। बाकी इसके नीचे के जो ऑप्शन छूट रहे हैं वो हम लोग अगली वीडियो में सीखेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी तो ये वीडियो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।